Welcome back to our channel lifeintrading and कल के लिए बेस्ट थ्री स्टॉक्स अपने पास जिसमें हम लोग ट्रेड लेंगे। सबसे पहला नंबर स्टॉक है अपने पास Tata consumer products. And Tata consumer product में ऑलरेडी ब्रेकआउट आ चुका है। एक रेसिस्टेंस था जिस रेसिस्टेंस के ऊपर ये नहीं जा पा रहा था, इस रेसिस्टेंस को ये यहाँ पे ब्रेक कर चुका है। एंड इवन देखा जाए तो ये ब्रेक करके सेम उसी लेवल पे आया है रिटेस्ट होने। अब हम लोग को वेट करना है कि टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट ये प्रीवियस हाई को तोड़ दे। जैसे ही मार्केट इस हाई को तोड़ेगा एक स्ट्रॉन्ग यहाँ पे बुलिश मोमेंटम मिल जाएगा हम लोगों को। हम लोगों को वेट करना है कि टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट्स double one seven three के ऊपर जाए। अगर इस हाई को तोड़ता है, मार्केट इसके ऊपर जाता है तो हम लोग इसको बाई करेंगे, स्टॉप लॉस लगा देंगे डबल वन फाइव थ्री का। फर्स्ट टारगेट रहेगा one two one five and second target रहेगा one two nine four. Second number stock अपने पास UltraTech cement and UltraTech cement को देखेंगे तो ये भी एक रेसिस्टेंस को यहाँ पे ब्रेकआउट देने का तैयारी में लग चुका है। हम अगर यहाँ पे अल्ट्राटेक सीमेंट इस जगह पे होल्ड करता है और इस तरीका से ब्रेक करता है तो ये ट्रेड और ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएगा और ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। तो हम लोग वेट करेंगे कि अल्ट्राटेक सीमेंट 10265 को ब्रेक करेगा। प्रीवियस हाई को ब्रेक करता था और रेंज क्रिएट करके ब्रेक करेगा तो और अपने लिए अच्छा हो जाएगा, ठीक है। स्टॉप लॉस रहेगा one double zero nine two. अब ये स्टॉप लॉस काफ़ी बड़ा है, ठीक है। अब इसमें हम लोग को करना क्या है, अगर मार्केट रेंज क्रिएट करता है उसके बाद तोड़ता है तो इस रेंज के नीचे हम लोग अपना स्टॉप लॉस को लगाएंगे। तो ये स्टॉप लॉस इतना बड़ा नहीं रहेगा, स्टॉप लॉस छोटा हो जाएगा। फिलहाल के लिए हम लोग को ये लो नजर आ रहा है जिसकी वजह से हम लोग स्टॉप लॉस यहाँ पे रखें। लेकिन अगर रेंज मिल जाता है या फिर मार्केट एक लो बना के या फिर मार्केट ऐसा कुछ करता है, लो बना के मार्केट ब्रेक करता है, तो ये जो लो रहेगा ये अपना स्टॉप लॉस बनेगा, ठीक है। फर्स्ट टारगेट रहेगा one zero five two eight and second target रहेगा double one double two six. Third number stock है अपने पास ब्रिटानिया एंड ब्रिटानिया में देखेंगे तो कंस्टेंट एक ट्रेड लाइन से मार्केट रिजेक्ट होता हुआ ही आ रहा है, ठीक है। अभी जितना बार रिजेक्शन आ रहा है उतना ही ज़्यादा चांसेस है कि ये अच्छा ब्रेकआउट मिलेगा। हम लोग वेट करेंगे कि ब्रिटानिया 5137 को ब्रेक करे, बट 5137 के ऊपर ये ब्रेक करने के बाद भी हो सकता है मार्केट यहाँ से इस रेसिस्टेंस से रिवर्स हो जाए, ठीक है। तो एंट्री संग संग लेवल को सुन के नहीं लेना है, थोड़ा सा अपना यहाँ पे दिमाग को लगाना है। क्यों बोला जाता है कि STOCKMARKET में टिप्स पे नहीं, नॉलेज का होना भी ज़रूरी है। तो ये ट्रेड लाइन रेसिस्टेंस याद रहा और हम लेवल यहाँ पे प्रोवाइड कर रहे हैं 5137, तो 5137 के ऊपर जाते आप लोग बाई कर लेंगे, बट ये रेसिस्टेंस पे कोई ध्यान नहीं देगा तो वो फंस जाएगा। तो हम लोग को ये रेसिस्टेंस के ऊपर में एंट्री लेना है, इस रेसिस्टेंस के नीचे एंट्री नहीं लेना है। तो मार्केट ऐसा भी हो सकता है कि यहाँ पे आके ये वापस इस तरीके से गिर जाए और आपका स्टॉप लॉस हिट हो जाए। इसलिए हम लोग वेट करेंगे कि ये जो ट्रेड लाइन है इस ट्रेड लाइन को मार्केट तोड़ दे तो अपना एंट्री कंफर्म हो जाएगा। स्टॉप लॉस हम लोग रखेंगे 5052 का।
फर्स्ट टारगेट रहेगा, फर्स्ट टारगेट यहाँ पे रहेगा, ठीक है, मल्टीपल टचेस पे फाइव डबल थ्री सिक्स पे अपना फर्स्ट टारगेट हम लोग लेके चल रहे हैं और सेकंड टारगेट five double nine five, ये अपना सेकंड टारगेट रहेगा। nifty पे थोड़ा डिस्कशन कर लेते हैं। जैसे हम कल ही बताए थे कि nifty थोड़ा बहुत बेरिश नजर आएगा, मार्केट रिजेक्ट होगा, तो मार्केट क्या हो गया, रिजेक्ट हुआ, मार्केट आज अच्छा खासा यहाँ पे फॉल आपको दिखा दिया। होप आप लोग को कल वाला वीडियो से बहुत हेल्प मिला होगा। और हम ये बात बोले भी थे कि nifty का ये स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस है, तो nifty इसके ऊपर तो अभी जाने को रहा, इसके ऊपर तो अभी जाने वाला है नहीं। गैप अप हुआ, लोगों को मौका मिला सेल करने का। देखेंगे तो अगर सही से मार्केट जैसे ही गैप अप हुआ, लोग सेल किए, स्ट्रॉन्ग सेलिंग देखने को मिले। यहाँ पे मार्केट थोड़ा सा रेंज क्रिएट किया, वापस से तोड़ा और मार्केट गिर गया नीचे की तरफ। तो ऑलरेडी लोगों को पता था कि मार्केट गिरने वाला है, ऊपर में रेसिस्टेंस है, मार्केट ऊपर जाएगा नहीं। फिलहाल अभी मार्केट कल क्या करने वाला है, कल nifty का एक्सपायरी है, तो कल वाले एक्सपायरी वाले दिन nifty क्या करने वाला है, तो ये जो ट्रेड लाइन है, इस ट्रेड लाइन को nifty फॉलो कर रहा है अभी फिलहाल। अगर ये ट्रेड लाइन को nifty कल तोड़ देता है, एक्सपायरी वाले दिन है, तो यहाँ पे मार्केट थोड़ा स्ट्रांग भी हो सकता है डाउन साइड के लिए। तो अगर ये ट्रेड लाइन टूटेगा तो nifty वापस से गिरना स्टार्ट कर देगा। तो ये ट्रेड लाइन का टूटने का वेट करना। अगर ट्रेड लाइन का कल ब्रेकडाउन आ जाता है तो nifty कल अच्छा खासा पॉइंट हम लोग को मूवमेंट दे सकता है। अब nifty गिरेगा तो कहाँ तक गिरेगा, कम से कम हम लोग nifty का टारगेट यहाँ तक लेके चल सकते हैं कल के दिन, two one four five zero, इक्कीस हजार पाँच सौ का एक राउंड फिगर ले लेते हैं। इक्कीस हजार पाँच सौ तक nifty का गिरने का संभावना है। अब जो भी नहीं कि कल एक दिन में यहाँ तक गिर जाएगा, प्रॉफिट बुकिंग आते रहेगा, तो इस बात का ख्याल रखिएगा। ये अपना फर्स्ट टारगेट रहेगा, two one seven three zero पे अपना प्रॉफिट बुकिंग आएगा, फिर इसको तोड़ेगा तो टू वन फोर फाइव जीरो तक nifty गिर जाएगा। banknifty का भी सेम वही कंडीशन है। banknifty देखिए वापस अपने रेसिस्टेंस के पास पहुंच रहा है। banknifty को भी बोला गया था कि banknifty ज़्यादा ऊपर नहीं जाएगा, रिजेक्ट होकर वापस नीचे ही आएगा। तो banknifty भी गैप अप ओपन हुआ, रेसिस्टेंस के पास मिला, मार्केट गिर गया। अब ये जो ट्रेड लाइन है, जिस ट्रेड लाइन को banknifty फॉलो करता हुआ जा रहा है यहाँ पे, ये कल अगर तोड़ दिया ना तो फिर मज़ा ही मज़ा है। जो मार्केट अभी तक साइडवेज चल रहा था दो तीन दिन से, पैसा कमाने वाला टाइम आ चुका है। लगभग कल, कल शायद ये तोड़ देगा मार्केट, है ना। तो अगर मार्केट इसको ब्रेकडाउन देता है, इस सपोर्ट को अगर मार्केट तोड़ा, तो कल यहाँ पे स्ट्रॉन्ग फॉल हम लोग देख सकते हैं banknifty में। हम लोग banknifty का टारगेट कम से कम इस लो तक लेके चल, चलेंगे। 45,100 एक राउंड फिगर ले लेते हैं, four five one double zero तक का टारगेट रहेगा। और इस जगह पे भी प्रॉफिट बुकिंग आएगा, तो ये भी प्रॉफिट बुकिंग जोन है, four five double three nine four five round figure ले लीजिए पैंतालीस हज़ार छः सौ का, ठीक है, या फिर पैंतालीस पाँच सौ पचास का एक राउंड फिगर आप लोग लेके चलिए, जहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकता है banknifty में। तो होप ये वीडियो आपको देख के काफ़ी पसंद आया होगा, कुछ सीखने को अगर मिला तो ज़रूर से मेरे को कमेंट बॉक्स में बताइएगा कैसा लगा वीडियो देख के। एंड थोड़ा हम कमेंट पे भी आते हैं, काफ़ी दिनों से कमेंट्स आप लोगों का नहीं पढ़े हैं, तो कमेंट्स में देखते हैं क्या-क्या कमेंट्स आया है सबका। अब विजय जी का कमेंट है, sir core, course please. Vijay ji आप टीम मेंबर से बात कीजिए, वो लोग आपको बता देंगे क्या प्रोसेस है। सर आप ये स्टॉक, ये सब स्टॉक्स को फाइंड आउट कैसे करते हैं और प्लीज़ रिप्लाई। नित्या जी, नित्या 2027, अ, ये स्टॉक्स कैसे हम फाइंड करते हैं इस पर हम वीडियो ऑलरेडी बना चुके हैं, तो वो वीडियो को आप देखेंगे तो ठीक हो जाएगा। तबीयत खराब है तो भी शेयर मार्केट करना है। A T G A to Z solution, अच्छा अलग अलग शॉर्ट नेम आ जाता है ना, पढ़ने में दिक्कत हो जाता है, तो इनका <laughs> लाइक मार देते मेरे को, मतलब होता है ना TRADING का नशा है, बस तबीयत खराब हो हॉस्पिटल में भी रहने से आपको चार्ट देखने का मन करेगा, तो कुछ वैसा मेरा भी है, तो मार्केट से दूर नहीं रह पाते। Adarsh Kumar ji welcome back sir from loss, thank you Adarsh ji. बाकी कुछ वैसा कमेंट नहीं है, nice, thank you, thank you, nice, ये सब इस टाइप का कमेंट्स है, कुछ वैसा नहीं है। तो आप लोगों को आने वाला सैटरडे को वीकेंड पे आप लोगों को कौन सा टॉपिक पे वीडियो चाहिए, आप लोग चाहे तो उस पर आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं, तो हम उस टॉपिक पे वीडियो बनाने का कोशिश पूरा करेंगे। एंड थोड़ा हम लोग का जो यूट्यूब फैमिली का जो सब्सक्राइबर्स है वो थोड़ा सा वहाँ से ना ऊपर की तरफ आया है, thank you जो लोग भी वीडियोस को शेयर किए हैं, और भी आगे अगर आप लोग शेयर करेंगे तो और जल्दी हम लोग ना आगे बढ़ जाएंगे। यूट्यूब अगर हम लोग को आगे नहीं बढ़ा रहा है तो हमको बिलीव है कि आप लोग मेरे चैनल को ना थोड़ा ऊपर लेके आ जाएंगे, ताकि मेरे को भी लगे ना कि टेन के है अपना फैमिली। ज़्यादा का डिमांड नहीं, छोटा ही हो बट अपना थोड़ा सा ना फोर एक दो तीन चार फाइव सिक्स फाइव डिजिट का अपना फैमिली हो जाएगा तो मज़ा आ जाएगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। थोड़ा अच्छे से ट्रेड लेना है, कल का दिन ट्रेंडिंग भी हो सकता है, वैसे तो साइडवेज चलेगा, थोड़ा बारह एक बजे के बाद मार्केट ट्रेंडिंग हो जाएगा डाउन साइड के लिए, मे बी अप साइड का चांसेस कम है, डाउन साइड का चांसेस ज़्यादा है। Take care.